नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Defence Officers Academy के एक और नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। और जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं, यहाँ पर हम Sainik School Ghorakhal से जुड़ी हुई कुछ खास बातें आपके साथ शेयर करने वाले हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस समय सेकेंड राउंड e-Counselling का शुरू होने वाला है। First round of e-Counselling to get into the Sainik School वो ख़त्म हो चुका है और हमारे सामने कुछ डेटा मौजूद है। इस बीच हमारे साथ काफ़ी सारे पेरेंट्स ने अपनी क्वेरीज शेयर की हैं, जिसमें उन्होंने पूछा है कि इस स्कोर पर क्या उनके बच्चे का Sainik School Ghorakhal में चयन हो सकता है या नहीं। इतनी सारी क्वेरीज आने के बाद और क्योंकि Sainik School Ghorakhal की खुद की भी अपनी एक अच्छी रेपुटेशन है, इसलिए हमने ये सोचा है कि आपके साथ कुछ डेटा शेयर करें जिसके तहत आपको थोड़ी क्लैरिटी मिल जाए कि Sainik School Ghorakhal में सिलेक्शन किस तरीके से हो सकता है और कितने मार्क्स वाले बच्चे उम्मीद कर सकते हैं कि वो Round 2 के लिए भी अपीयर होना चाहेंगे। इसके अलावा कुछ क्वेरीज ऐसे पेरेंट्स की भी हैं जो बाकी सारे Sainik School या किसी भी Sainik School में admission के लिए हमसे पूछते हैं according to their child's score. तो Ghorakhal का एग्जाम्पल देते हुए मैं आपको ये भी समझाऊंगा कि बाकी Sainik स्कूल्स में admission के लिए Round 2 में किन बच्चों को एक्सपेक्ट करना चाहिए कि उनका admission हो सकता है या नहीं। सबसे पहले यहाँ पर कुछ डेटाज पर बात करनी ज़रूरी है। देखिए, आपको सबसे पहले ये ध्यान देना है कि आपके बच्चे का स्कोर कितना है। अकॉर्डिंग टू that सारी चीज़ें आगे चलेंगी। So the individual score is very crucial here. जो भी आपके बच्चे का स्कोर है वो पहला पॉइंट है आपको जानना। और उसके बाद अगर मैं सिर्फ Ghorakhal को ध्यान में रखते हुए बात करूं तो आपको देखनी है राउंड 1 में Sainik School Ghorakhal की कट ऑफ कितनी गई है। इस कट ऑफ में जो आंकड़ा मिलेगा उसके हिसाब से आपको अपने इंडिविजुअल स्कोर को देखते हुए ही आगे की कार्रवाई को अंजाम देना है। और साथ ही साथ आपको ये भी देखना है कि how many numbers of seats are available in Sainik School Ghorakhal now. अगर इन सब चीज़ों की जानकारी हो जाए तो आपके लिए क्लैरिटी मिल जाएगी कि आपका Sainik School Ghorakhal में चयन होगा या नहीं। तो ये जो डेटा पॉइंट है, ये जो जानकारी है, मैं बता रहा हूँ आपको इसे Sainik School Ghorakhal के परिप्रेक्ष्य में। अदर स्कूल्स के लिए भी आप इसी तरीके से चेक कर सकते हैं। अब अदर स्कूल्स में किस तरीके से आपने देखना है तो ज़रा उसकी भी मैं थोड़ी सी जानकारी यहाँ पर दे दूँ, उसके बाद उन डेटास पर हम डील करेंगे। अदर स्कूल के लिए आपको अपने इंडिविजुअल स्कोर को ही ध्यान में रखना है सबसे पहले। ये हर लिहाज से Round 2 में आपके लिए ज़रूरी है क्योंकि इसी पर आपको सिलेक्शन मिलने वाला है। तो the individual score is important here. But जो पेरेंट्स ये कह रहे हैं कि क्या उन्हें Round 2 के लिए इंतज़ार करना चाहिए या Round 2 में उनको कोई चांस है किसी Sainik School में admission का, तो उनके लिए मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि all the 33 Sainik schools have provided their cut off for the round 1। तो आपको 33 Sainik स्कूल्स की जो Round 1 की कट ऑफ है उसको नोट करना पड़ेगा। You have to note it down. वो आप कैसे नोट करेंगे? इससे पहले जो Round 2 की तैयारी से संबंधित हमने आपके साथ वीडियो शेयर किया था, मैंने उसमें भी वो जानकारी आपको दी थी। बहुत आसान सा है, Sainik School की वेबसाइट पे जाएँ और वहाँ पर हर एक Sainik School की कट ऑफ आपको बता दी गई है। आप हर एक Sainik School की कट ऑफ को नोट करें, लेकिन कट ऑफ नोट करते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है। While you are preparing the cut off of all 33 Sainik schools, तो उसमें जितनी सारी कैटेगरी हैं उन सब की कट ऑफ आपको नहीं देखनी है। You have to check the cut off in your own category. तो आपकी कैटेगरी में कट ऑफ कितनी गई है Round 1 में, वो आपको चेक करना है। Now what is your category, तो उसमें कुछ फैक्टर्स हैं। क्या आप होम स्टेट की कैटेगरी में आते हैं किसी खास Sainik School के लिए, या आप अदर स्टेट की कैटेगरी में आते हैं। तो तकरीबन जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट में आने वाले Sainik स्कूल्स आपके लिए होम स्टेट वाले Sainik School हो जाते हैं, और जो अदर स्टेट यानी कि बाकी सैनिक, Sainik School हैं वो आपके लिए अदर स्टेट के Sainik School हो जाते हैं। तो आपको कट ऑफ चेक करते समय देखना है कि किसी पर्टिकुलर Sainik School जो आपका होम स्टेट वाला Sainik School है उसकी होम स्टेट में कितनी कट ऑफ गई है, और अगर आपका होम स्टेट वाला Sainik School नहीं है तो अदर स्टेट वाली कट ऑफ हर एक पर्टिकुलर Sainik School की, यानी कि इन सब 33 Sainik स्कूल्स में से जो अदर स्टेट्स वाले Sainik School आपके लिए बढ़ रहे हैं उनमें अदर स्टेट्स की कट ऑफ कितनी गई है। लेकिन अदर स्टेट की कट ऑफ में भी एक बात का और ध्यान रखना है। तो कैटेगरी में मैंने कहा फैक्टर्स हैं, तो पहला फैक्टर तो होम और अदर वाला है, दूसरा फैक्टर इसमें रहता है बॉय एंड गर्ल वाला। तो जो भी आपका बच्चा हो बॉय या गर्ल उसके हिसाब से आप देखेंगे। और फिर एक तीसरा फैक्टर रहता है कैटेगरी वाइज देखने का, वो है whether you belong to S C, S T, OBC, unreserved यानी कि जनरल या फिर डिफेंस। अब कट ऑफ जो आपने नोट करनी है तो अपनी पर्टिकुलर कैटेगरी में आपका ब-, जो बच्चा है वो बॉय है या गर्ल है तो बॉय की या गर्ल की कट ऑफ, होम स्टेट है या अदर स्टेट है तो होम स्टेट या अदर स्टेट की कट ऑफ, और जिस भी कैटेगरी में आप पढ़ते हैं उस कैटेगरी की कट ऑफ, यानी कि इन तीनों का कॉम्बिनेशन बना के वो वाली कट ऑफ आपको चेक करनी है। When you prepare all 33 Sainik schools cutoff, then you can get an idea about the remaining numbers you need और कितने उसमें कट ऑफ में गैप है आपके इंडिविजुअल स्कोर से, जिससे आपका Round 2 में सिलेक्शन हो गया नहीं, उसकी स्थिति स्पष्ट होगी। इसको मैं एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश करता हूँ। अब देखिए Ghorakhal का मैं एग्जाम्पल लेता हूँ और सारे स्कूल्स में इसी एग्जाम्पल को आप अप्लाई कीजिएगा।
सिक्स क्लास के लिए अगर मैं बात करूँ Sainik School Ghorakhal की, तो सिक्स क्लास में सबसे पहले तो हमें ये पता है कि नंबर ऑफ सीट्स कितनी थी या कि नहीं कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी थी। हर एक Sainik School में नंबर ऑफ वैकेंसीज भी आप चेक कर सकते हैं Sainik School की ऑफिशियल वेबसाइट में सीट मैट्रिक्स में। सीट मैट्रिक्स जब आप डालते हैं तो हर एक Sainik School की सीट मैट्रिक आपको दिख जाती है, कुछ इस तरीके का आंकड़ा आपको दिखेगा। ये Ghorakhal के लिए है और यहाँ पर आप देखिए क्लास सिक्स्थ की हम बात कर रहे हैं, उत्तराखंड स्टेट का नाम है, it is a residential Sainik School which is Ghorakhal. और इसमें बॉयज़ की कट ऑफ, सॉरी बॉयज़ की वैकेंसीज की बात हम करते हैं तो आपको इधर से लेकर इधर तक होम स्टेट और इधर से लेकर इधर तक अदर स्टेट्स की वैकेंसीज पता चल रही हैं। अगर आप उत्तराखंड से ही बिलोंग करते हैं तो Ghorakhal आपके लिए होम स्टेट है, और अगर आपका लड़का है या बॉय है तो उसके लिए if you belong to SC community then home SC में सिक्स सीट्स हैं, होम एसटी में थ्री सीट्स हैं, होम ओबीसी में ट्वेल्व सीट्स हैं और होम अनरिजर्व्ड में सिक्सटीन सीट्स हैं। इसके अलावा आप होम स्टेट में डिफेंस कैटेगरी के हैं तो आपके लिए फाइव सीट्स हैं। कब? जब वैकेंसीज जारी की गई थी। लेकिन आपको पता है कि अभी Round 1 में कुछ admission हो चुके होंगे जिसके हिसाब से these number of vacancies were filled और कुछ बची होंगी, तब आपका स्कोप है। साथ ही साथ अदर स्टेट्स के लिए मैं बता दूं, बॉयज़ के लिए अगर आप अदर स्टेट से हैं, उत्तराखंड से बाहर बिलोंग करते हैं, आपका लड़का है, क्लास सिक्स में admission चाहता है, उसने Sainik School का रिटर्न क्वालिफाई किया है, आप अगर एससी कम्युनिटी से हैं तो दो सीट्स अवेलेबल थी, एसटी से एक सीट अवेलेबल थी, ओबीसी से पाँच, रिजर्व कैटेगरी से एट और डिफेंस कैटेगरी से दो सीट्स अवेलेबल थी। Same goes with the girl, लेकिन यहाँ पर गर्ल्स के लिए मैं कहना चाहता हूँ क्लास सिक्स में आपके लिए स्कोप निल है। Why? Because you can see in each category whether you belong to the home state और the other state, in each category there is only one vacancy और लगभग एक वैकेंसी पिछले राउंड में यानी कि Round 1 में फिल हो चुकी होगी, तो इसलिए गर्ल्स के लिए क्लास सिक्स में Ghorakhal में इस समय कोई अपॉर्चुनिटी नहीं होगी। लेकिन किसी और स्कूल में अगर आपको चेक करना है तो आप उसी स्कूल की इसी तरीके से सीट मैट्रिक निकालिए और चेक करें कि कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज थी based on the home and other state and your category and the boy and girl, जो भी आपका बच्चा है। इसके बाद आपने सीट्स पता कर ली है। Now this is the data for round one. Round 1 में होम स्टेट में ये कट ऑफ गई हैं अलग-अलग कैटेगरी में। तो देखिए यहाँ पर गर्ल्स के मार्क्स हैं और यहाँ पर बॉयज़ के मार्क्स हैं। अब आपको फोकस करना है, if you belong to home state और अगर मान लीजिए आप डिफेंस कैटेगरी से हैं तो आपको अगर गर्ल है तो 275 मार्क्स की कट ऑफ पिछले राउंड में गई थी, यानी कि अब आपके जो मार्क्स हैं वो 275 के आसपास होने चाहिए। लेकिन क्योंकि ये Ghorakhal है इसलिए यहाँ पर गर्ल्स का तो पूरा क्राइटेरिया ही समाप्त हो गया है। देखिए defence, OBC, SC, ST unreserved, defence, OBC, SC, ST unreserved में एक एक सीट थी, वो सब फिल हो चुकी है, तो गर्ल्स के लिए यहाँ पर कोई स्कोप नहीं है।
बॉयज़ की मैं बात करता हूँ, होम स्टेट से आप उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं, आपके लड़के का admission कराना है, आपने Round 1 में पाया कि आपके लड़के का admission नहीं हुआ है। Round 1 में मान लीजिए आप एससी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, so home state SC community boys के कट ऑफ 224 गए थे और यही आपका फोकस पॉइंट होना चाहिए, बाकी सब कट ऑफ से आपको कोई मतलब नहीं है। 224 नंबर कट ऑफ गई है Round 1 में। अगर आपके बच्चे के मार्क्स 220 हैं तो there is a good chance that उसका सिलेक्शन इस बार Round 2 में हो जाएगा, because 224 से थोड़ा नीचे कट ऑफ जाएगी Round 2 में और 220 मार्क्स उसके काफ़ी करीब हैं, इस लिहाज से आपके बच्चे का सिलेक्शन हो सकता है। So based on your category और किस क्लास में admission लेना है, और फिर आपने ये देखना है कि कितनी कट ऑफ गई थी, क्या आपके मार्क्स आपकी कैटेगरी में Round 1 में गई हुई कट ऑफ से नज़दीक हैं, तो फिर आप उम्मीद कर सकते हैं कि Round 2 में भी आपका सिलेक्शन हो सकता है। Now let's see कितनी सीट्स इसमें फुलफिल हुई होंगी। तो देखिए, एक एक सीट तो डिफेंस, ओबीसी, एससी, एसटी और अनरिजर्व में एटलीस्ट फिल हो चुकी होगी। और अगर हम होम स्टेट की बात करें तो यहाँ पर आपको 3 सीट्स मिली थी, 12 सीट्स, 16, 5 एंड 6 सीट्स मिली थी। तो एक एक सीट अगर फिल हो गई मान लें तो 5, 2, 11, 15 एंड 4 सीट्स आर अवेलेबल, ऐसा हम मान के चलते हैं। अब अगर आप जिस भी कैटेगरी के हैं तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा अनरिजर्व के लिए चांस है और ओबीसी कम्युनिटी के लिए चांस है कि उनका admission हो सकता है, वहां पर कट ऑफ और वेरी करेगी। लेकिन जहां पर सिर्फ 2 सीट्स अब बची हैं, यानी कि होम एसटी कैटेगरी में अब सिर्फ 2 सीट्स होंगी एटलीस्ट, ये हम उम्मीद करते हैं। तो होम एसटी में देख लीजिए कितनी कट ऑफ गई है, तो this is home ST और इसमें बॉयज़ की कट ऑफ गई है 240। तो आपके बच्चे के जो मार्क्स हैं, अगर आप उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं और एसटी कम्युनिटी से हैं, तो 240 के जितना पास आपके बच्चे के मार्क्स होंगे उतना ज़्यादा चांस है कि उसका सिलेक्शन हो जाए। और क्योंकि 2 ही सीट्स हैं तो बहुत कम मार्जिन रहेगा, यानी कि बच्चे के मार्क्स 239, 238 या 237 के आसपास होने चाहिए, तब हम उम्मीद कर सकते हैं कि उसका सिलेक्शन हो पाएगा। अगर आप ये बात समझ रहे हैं तो आपको बाकी के सैनिक स्कूल्स में कट ऑफ के हिसाब से अपने इंडिविजुअल स्कोर को मैच करने पर यह भी समझ में आ जाएगा कि कौन-कौन से सैनिक स्कूल्स हैं जहां आपका सिलेक्शन हो सकता है। सो मान लीजिए आप हर एक Sainik School पर अपनी कैटेगरी में फोकस करते हुए कट ऑफ तैयार करते हैं तो आपके पास टोटल 33 नंबर्स होंगे। तो हर एक कट ऑफ मान लीजिए कोई 273 गई है, कोई 280 गई है, कोई 282 गई है, कोई गई है 269, किसी Sainik School की कट ऑफ गई है 259, किसी Sainik School की गई है 255 और इसी तरीके से बाकी। तो मान लेते हैं कि इस तरीके से आपकी अपनी कैटेगरी में बेस्ड ऑन होम और अदर स्टेट ये आपके सामने डेटा तैयार होता है जो आप प्रिपेयर करेंगे अपने ही बच्चे के लिए। ये जो कट ऑफ गई है, अब इस हिसाब से अगर आपके बच्चे के मार्क्स 260 आते हैं या 260 आए थे, जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल, आप जो भी आपके बच्चे के मार्क्स थे उस हिसाब से देख लीजिएगा। अगर उसके 260 मार्क्स आए थे तो 260 के आसपास किस Sainik School की कट ऑफ जाती हुई दिखी है? एक 269 है, एक 259 है, एक 255 है। तो ये तीन Sainik School आपकी नज़र में होने चाहिए फॉर the Round 2 और इनको आप प्रायोरिटी में फिल करेंगे। मान लीजिए कोई कहते हैं कि मेरे बच्चे के बहुत कम मार्क्स हैं, 220 मार्क्स हैं, तो इन 33 स्कूल्स में 220 के सबसे नज़दीक कट ऑफ जिसकी गई होगी वो आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी है। उससे ज़्यादा दूरी पर जो मार्क्स होंगे, मान लीजिए कट ऑफ में आपको कोई 225 कट ऑफ गया हुआ स्कूल दिखता है, कोई 230 की कट ऑफ गया हुआ स्कूल दिखता है, कोई 222 इस कट ऑफ का गया हुआ स्कूल दिखता है, तो इस तरीके के स्कूल आपके लिए फिर Round 2 के लिए एलिजिबल हो सकते हैं आप उसमें admission लेने के। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, मैं फिर से बात दोहरा दूं, आपने अपना इंडिविजुअल स्कोर देखना है। सो मान लीजिए आपका स्कोर कुछ है एक्स, जिस Sainik School में आपको admission चाहिए उसकी Round 1 की कट ऑफ देखनी है, मान लीजिए वह है वाई, और how many seat, number of seat उसमें अवेलेबल थी वो सीट मैट्रिक्स से पता करना है, मान लीजिए वह है जेड। तो आपको वाई जो कि उस Round 1 की कट ऑफ है माइनस एक्स मिनिमम आना चाहिए, यानी कि जो ये आंकड़ा है ये कम से कम 1, 2, 3, 4, 5 या 6 या ज़्यादा से ज़्यादा 7, 7 नंबर्स का डिफरेंस होना चाहिए Round 1 की कट ऑफ और आपके इंडिविजुअल स्कोर में। और जो नंबर ऑफ सीट्स हैं, so Z should be at least 1 तो होना ही चाहिए, और ज़्यादा से ज़्यादा वो कितना भी हो। तो अगर वो एक है सीट अवेलेबल तो आपका मिनिमम डिफरेंस कम से कम होना चाहिए। Round 1 की कट ऑफ और इंडिविजुअल स्कोर का डिफरेंस जितना कम है वो Sainik School आपके लिए उतना सूटेबल है फॉर the Round 2। इस तरीके से अगर आप इसको फिल करेंगे तो आपकी जो Round 1 में फिलिंग है वो आसान हो जाएगी। लेकिन उससे पहले आपको एक होमवर्क करना है। हर एक Sainik School की Round 1 की कट ऑफ अपनी कैटेगरी में चेक करनी है, और कैटेगरी कैसे डिसाइड करनी है वो आपको पता है। इन सारे आंकड़ों को मिलाना है, अपने इंडिविजुअल स्कोर से मैच करना है, और जो सबसे पास में कट ऑफ में स्कूल्स दिख रहे हैं वही Round 2 में आपको admission दिला सकते हैं। तो this is the, uh, about Ghorakhal. यहाँ पर सिक्स क्लास का हमने देखा है। इसी तरीके से देखिए सिक्स क्लास में अदर स्टेट्स में कितनी वैकेंसीज फिल हुई हैं उनकी भी जरा जानकारी ले लेते हैं, क्योंकि ज़्यादातर स्कूल आपके लिए अदर स्टेट्स में ही पड़ेंगे। तो Sainik School Ghorakhal में ये सारे अदर स्टेट्स में सिलेक्शन हुए हैं। तो देखिए अदर में डिफेंस कैटेगरी में एक सीट फिल हो चुकी है, 282 मार्क्स इसकी कट ऑफ रही थी। अगर मैं अदर में डिफेंस दोबारा देखना चाहूँ तो यहाँ पर मुझे एक सीट और दिखती है, मगर इसमें बॉयज़ के मार्क्स नहीं है, तो ये मैं कंसीडर नहीं करूँगा। अदर स्टेट डिफेंस में फिर मुझे एक और आंकड़ा दिखता है, यहाँ पर 283 मार्क्स गई है। तो total number of seats were filled in Round 1 from the defence category to the other state boys is 2। तो दो सीट्स Round 1 में फिल हो चुकी हैं। Now other की डिफेंस कैटेगरी में बॉयज़ की सीट कितनी थी, तो देख लीजिए आप, Sainik School Ghorakhal boy other defence में मैं फोकस कर रहा हूं, तो दो ही सीट्स थी और वो फिल हो चुकी हैं। तो अगर आप अदर स्टेट से हैं, डिफेंस कैटेगरी से हैं, तो आपको अभी Round 2 में Ghorakhal में admission नहीं मिलेगा, because two seats were available that were filled in round 1। अब दूसरी बात कर लेता हूं, तो डिफेंस कैटेगरी के बॉयज़ का तो अभी Ghorakhal में सिलेक्शन नहीं हो सकता। दूसरा है ओबीसी कैटेगरी में देख लेते हैं, अदर ओबीसी एक सीट, अदर ओबीसी दो सीट, अदर ओबीसी तीन सीट और अदर ओबीसी चार सीट। इनमें से सब बॉयज़ के लिए हैं 276, 279, 278 एंड 277। कितनी नंबर ऑफ सीट्स हो गई? एक, दो, तीन, चार। चार अदर्स की फिल हो चुकी हैं। अदर ओबीसी में Ghorakhal में सीट्स कितनी थी? पाँच सीट्स थी, जिनमें से चार सीट्स Round 1 में फिल हो चुकी हैं, तो बची कितनी? Five minus four, one. Only one seat is available for other states candidate belonging to OBC community. सिर्फ एक सीट है बॉयज के लिए क्लास सिक्स में Ghorakhal में। और कट ऑफ कितनी गई है तो 276 हमने देखी, 278 देखी और 277 देखी। तो 276, 277 और 278 मार्क्स वालों का सिलेक्शन हुआ है। इसके अलावा एक, दो, तीन और 279 भी है। तो ये है लगातार एक एक नंबर का डिफरेंस है। अब जो इसमें सबसे लीस्ट है नंबर वो है 276। तो आपके बच्चे के जो मार्क्स हैं वो 276 के जितना पास होंगे उतना ज़्यादा उसके चांसेस हैं कि वो उस एक सीट के लिए दावेदारी पेश कर सकता है। तो अगर आपके बच्चे के मार्क्स 275 हैं तो there is a good chance कि उसका सिलेक्शन हो जाए। लेकिन अगर उसके मार्क्स हैं 274, 273 या 272, 271, तब भी आप कोशिश कर सकते हैं उसे प्रायोरिटी में फर्स्ट रखिए। हो सकता है कि आपके बच्चे का सिलेक्शन हो जाए, बट ज़्यादा चांसेस 275 मार्क्स वाले बच्चे के हैं। तो इस तरीके से आपने अपनी कट ऑफ देखनी है अदर स्टेट्स में। हर एक Sainik School के अदर स्टेट्स की कट ऑफ में आपको अपनी कैटेगरी में कितनी सीट्स फुलफिल हुई हैं उनको देखना है, उसमें कितने मार्क्स पर सिलेक्शन हुआ है वो देखना है, और मिनिमम मार्क्स को काउंट करके आपने देखना है कि इसके कितना नज़दीक आपके बच्चे का इंडिविजुअल स्कोर है। इस तरीके से जब आप प्रिपेयर करेंगे तो Round 2 में admission के लिए आपके सामने उन Sainik School की एक पूरी लिस्ट तैयार हो जाएगी जहां आप अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज आप यूं ही किसी को प्रायोरिटी लिस्ट में डालेंगे तो this there is no chance that आपको कोई admission मिले या ना मिले। तो ये थी क्लास सिक्स की कहानी। इसी तरीके से आप क्लास नाइन्थ में भी सेम चीज़ अप्लाई कर सकते हैं। ये डेटा मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ, आप चाहें तो Ghorakhal में जिन लोगों का इंटरेस्ट है वो अपना यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। This is the data for class sixth in Ghorakhal. First में आपको नंबर ऑफ सीट्स हैं, दूसरे में कट ऑफ का डिसीजन है। गर्ल्स के लिए यहाँ पर अब कोई सीट्स अवेलेबल नहीं है क्लास सिक्स में।
और ये अदर्स के लिए है, इसका भी आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसी तरीके से आपको अदर स्कूल के लिए भी ये डेटा तैयार करना है। नाइन्थ क्लास की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर गर्ल्स के लिए कोई भी सीट्स नहीं थी, तो नाइन्थ क्लास में भी गर्ल्स के लिए आप कोई चांस नहीं है, तो आप कोई और स्कूल ढूंढिएगा। और बॉयज़ के लिए ये डेटा पॉइंट है। Number of vacancies, individual score and the cut off in your category, ये तीन आंकड़े आपको इकट्ठा करके वो Sainik School की लिस्ट बनानी है जो आपके इंडिविजुअल स्कोर के पास जाते हैं। अब आखिर में एक बात यह है कि देखिए, हम आपके साथ वीडियो में इंफॉर्मेशन तो शेयर करते हैं, उसमें आपसे हम क्वेरीज भी इनवाइट करते हैं, लेकिन आपकी क्वेरीज ऐसी होनी चाहिए जो शायद हम वीडियो में ठीक से बात ना समझा पाए हों। आपकी क्वेरीज कुछ इस तरीके की होती हैं जो कि पिछले वीडियो में मैंने देखी थी। बच्चा कह रहा है उसका स्कोर है 253, वो मेल है, उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता है, उसकी रैंक ये आई है, सेकेंड राउंड में क्या कोई Sainik School मिल सकता है या नहीं? ये बात पिछले वाले वीडियो में भी हमने क्लियर कर ली थी। You have to prepare cut off of all the 33 schools, और उन 33 स्कूल्स की कट ऑफ में जो 253 आपके इंडिविजुअल स्कोर के सबसे नज़दीक कट ऑफ जा रही होगी। मान लीजिए किसी Sainik School की कट ऑफ 254 गई है, किसी की 255 गई है, किसी की 256 गई है, अगर गई है तो, तो ये Sainik School आपकी प्रायोरिटी में होना चाहिए। मान लीजिए इतनी कट ऑफ किसी की नहीं गई है, मान लीजिए 260 गई है, तो ये आपकी प्रायोरिटी में होना चाहिए क्योंकि 253 के सबसे नज़दीक यही स्कूल है जिसकी कट ऑफ गई है। इस तरीके से आपको अपनी फिलिंग करनी है। हर एक बच्चे के इंडिविजुअल स्कोर और उसकी कैटेगरी के आधार पर हम छांट करके आपको नहीं बता सकते हैं। ये वीडियो के माध्यम से थोड़ा होमवर्क कीजिए और उसके बाद आपको आसानी से सारे डेटा मिल जाएगा। यहाँ पर फिर से वही सवाल है, 240 आउट ऑफ 300 ओबीसी एनसीएल बिहार से हैं, <coughs> क्या कोई Sainik School मिल सकता है या कौन सा मिलेगा? तो किसी गणमान्य व्यक्ति ने यहाँ पर एनएसएस रिप्लाई किया हुआ है, न्यू Sainik School. मैं चाहता हूँ कि न्यू Sainik School आप कंसीडर ना करें। अपने 240 के आंकड़े के नज़दीक जिस Sainik School की कट ऑफ गई है आपकी ओबीसी की कैटेगरी में, उसी को आप कंसीडर करें, अदरवाइज Round 2 में जाने का कोई फायदा नहीं है। Ghorakhal सेकंड राउंड में कट ऑफ क्या रहेगी? तो पिछली जो कट ऑफ रही थी उसी से एक, दो या तीन नंबर कम जाएगी, उससे ज़्यादा जाने की संभावना नहीं है। तो हर एक कैटेगरी की अपनी कट ऑफ है, मैंने दिखाई है, उसमें आप माइनस करके देख लीजिए। Sir my son got 254 marks in defence category but not allotted seat, why? My home state is Manipur. तो आपने मणिपुर से बिलोंग करते हुए दो देखिए बातों का ध्यान रखना है। आपका इंडिविजुअल स्कोर ठीक है, आपने ये तो पता कर लिया, मगर Round 1 में आपने प्रेफरेंसेस क्या भरी थी? आपने 10 स्कूल्स की जो प्रेफरेंसेस भरी थी सैनिक स्कूल्स की, उनमें देखिए क्या किसी Sainik School की कट ऑफ 254 से कम गई है? अगर नहीं गई है तो आपके बच्चे को कोई भी स्कूल नहीं मिला होगा। अब आपको देखना है जो ये कट ऑफ है सारे के सारे 33 सैनिक स्कूल्स की, उसमें 254 के सबसे पास कौन सी कट ऑफ है, उन स्कूल्स को Round 2 की प्रायोरिटी में भरिए, तो तब आपका वहाँ सिलेक्शन होगा। ये प्रोसेस कॉम्प्लेक्स लगती है, लेकिन अगर आपके पास डाटा हो, आपने, मैं फिर से कहूँगा, 33 सैनिक स्कूल्स की कट ऑफ अपनी कैटेगरी में अगर नोट करके रखी है तो वो नंबर्स आपको बता देंगे कि आपके स्कोर के पास कौन सा Sainik School है और उसका हो सकता है या नहीं। तो ये बातें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। उम्मीद करता हूँ कि ये जो पूरी जानकारी है आपके किसी न किसी काम आई होगी और उस पर आप ज़रूर काम करेंगे और एक अच्छा खासा होमवर्क करने के बाद ही Round 2 के लिए अपीयर होंगे, क्योंकि अब जल्द ही Round 2 की कार्रवाई भी शुरू होने वाली है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखते हुए आप आगे बढ़िए। और साथ ही साथ मैं बताना चाहता हूँ कि RIMC में जो नया पैटर्न है, जिसमें मैथ ओलंपियाड के क्वेश्चंस पिछले दो एग्जाम से पूछे जा रहे हैं, उसको लेकर के भी हम आपके साथ एक कोर्स लेकर के आए हैं, जिसको आप हमारी ऐप के थ्रू अवेल कर सकते हैं। If you want to get enroll in our online classes then also you can contact us. तो ये RIMC math olympiad which is very crucial for the upcoming RIMC exam, जिसमें अब सिर्फ एक महीने का समय बचा हुआ है, उसके लिए आप ज़रूर इस कोर्स को अवेल कीजिए। ये एक ऑफर है हमारी तरफ से। और आपको अगर ये कोर्स ऑनलाइन लेना है, जो कि हम गूगल मीट पर भी क्लास रन करते हैं, तो these numbers are for you. लेकिन यहाँ पर एक और बात ध्यान रखनी होगी कि RIMC मैथ ओलंपियाड की क्लासेस लेने से पहले आपको बेसिक मैथ्स पे बहुत अच्छे से काम करके जाना होगा। और Sainik School से जुड़ी हुई जो आगे की जानकारी है वो भी हम आपके साथ समय-समय पर शेयर करते रहेंगे। आपकी कोई भी क्वेरीज हों जो कि इस वीडियो में एड्रेस ना की गई हों, उनसे रिलेटेड आप ज़रूर कमेंट सेक्शन पे हमें क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हम उनका भी निदान करेंगे। और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। फिर मिलेंगे एक अगले सेशन में, तब तक के लिए all the best to all of you, take care.